Hello everyone, welcome to our class 11th account start किए हमने। आज हमने टॉपिक लिया है Bank Reconciliation Statement. इसका Introduction पार्ट कर रहे हैं हम लोग। Introduction देखना बहुत ज़रूरी है बच्चों। Introduction अगर क्लियर समझ में आता है तो सोल्यूशन बहुत सिंपल होते हैं, ठीक है। 11th स्टैंडर्ड के पहले के वीडियोस आप आई बटन में चेक करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ भी चेक करें, कैश बुक, जर्नल एंट्री। तो प्रीवियस वीडियो देख के आए। अब ये चल रहे हैं हम लोग Bank Reconciliation Statement की तरफ। बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान टॉपिक है। शर्त यह है कि वीडियो को एंड तक देखें, ठीक है। पहला आज थियरी पार्ट करेंगे, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो से हम इसका सोल्यूशन पार्ट करेंगे। तो थियरी पार्ट चलते हैं। A statement which shows causes of disagreement between bank and the trader, यानी आप मालिक, owner, businessman, at the end of the specific period or month is known as bank reconciliation statement. यानी डिसएग्रीमेंट होता है बैंक का जो अकाउंट होता है, यानी पासबुक, बैंक जो बनाती है पासबुक बनाती है। ट्रेडर यानी बिजनेसमैन अपने पास खुद के पास कैश बुक रखता है वो, तो कैश बुक और पासबुक मैच नहीं करता है, डिसएग्रीमेंट हो जाता है। तो और वो एक स्पेसिफिक पीरियड यानी बेसिकली एक एक मंथ का हिसाब बनता है। तो वो अगर डिसएग्रीमेंट है, उसके अंदर कुछ कैलकुलेशन ऊपर नीचे हो रहा है, तो उस वजह से आपको Bank Reconciliation Statement बनाना पड़ता है। रिकंसिलिएशन यानी रिकंस्ट्रक्ट करना, ऑलरेडी बना हुआ है मगर उसमें कुछ गड़बड़ हो गया, कुछ एंट्रियां ऊपर नीचे हो गई, अमाउंट ऊपर नीचे हो गया, इस वजह से आपको रिकंस्ट्रक्ट करना पड़ता है। That is called bank reconciliation statement. Now the common reason for the difference between the balance as per cash book of bank column and corresponding passbook balance are as below. Common reason क्या होता है कैश बुक और पासबुक के डिफरेंस का क्या है, वो रीजन जान लेते हैं, वो जानना बहुत ज़रूरी है, उसी के बेस पे आपके सारे सम होते हैं। डिसएग्रीमेंट यानी क्यों होता है, वजह क्या है, तो यहाँ पे दो वजह बताई है मैंने। पहले वजह है ड्यू टू टाइम डिफरेंस, पहले ये देखेंगे, फिर ड्यू टू एरर बाद में देखेंगे। टाइम डिफरेंस यानी टाइम गैप हो जाता है, जैसे transaction that appear in cash book but not in passbook. Cash book में तो लिख दिया जाता है मगर पासबुक में वो एंट्री शोर नहीं होती है। एग्जाम्पल है cheque issued but not presented for payment. देखो बच्चों, आप चेक इशूड करते हो, ठीक है, आपने किसी पार्टी को चेक दे दिया, वो चेक आपने अपने कैश बुक में लिख दिया कि भाई मैंने पार्टी को पैसा दे दिया, पेमेंट साइड क्रेडिट साइड आपने लिख दिया, कैश बुक में लिख दिया, मगर वो पार्टी आपके बैंक में जाके पैसा विड्रॉ नहीं की, नॉट प्रेजेंटेड, यानी वो पार्टी नहीं है, उसका लुकआउट है। अब वो क्या प्रॉब्लम क्या थी बच्चों की, हमने एक तारीख को इश्यू किया और वो एक तारीख को अगर आप पासबुक में चेक करोगे तो वो एंट्री नहीं बता रही, क्योंकि वो बंदा चार तारीख को पाँच तारीख को गया रहेगा, तो टाइम गैप आ गया यहाँ पे। तो कैश बुक में तो बता रहा है मगर पासबुक में नहीं बता रहा है, ठीक है, ये रीज़न होता है। फिर दूसरा रीज़न है cheque deposit to bank but amount not collected by bank. देखो आपको किसी ने चेक दे दिया, मिस्टर एक्स मिस्टर वाई ने, आपको जब चेक मिलता है तो तुरंत आप अपने कैश बुक में लिखते हो कि भाई मुझे चेक मिला, यानी आपने रिसिप्ट साइड में लिख दिया पाँच हज़ार रुपया चेक रिसीव्ड, पाँच हज़ार रुपया आपको मिल गया। और वो चेक आप उसी दिन बैंक में भी जाते हो, डिपॉजिट करने जाते हो, आपके बैंक में जाते हो, मगर बच्चों बैंक में पैसा आने के लिए कम से कम तीन दिन लगते हैं मिनिमम। तो आप सेम डे में कैश बुक और पासबुक देखोगे तो कैश बुक में तो पाँच हज़ार बता रहा है, मगर पासबुक में तो ज़ीरो, वो एंट्री है ही नहीं। तो यहाँ पे टाइम गैप आ गया, तो इस वजह से रिकंसिलेशन करना पड़ता है। दूसरा रीजन बताया transaction that appear in passbook but not record in cash book. कभी कभी ऐसा होता है कि भाई बैंक एंट्री पास कर देती है, पासबुक में लिख देती है वो, मगर आप अपने बुक में लिखना भूल जाते हो या आपको पता ही नहीं चलता है। तो उसका रीजन क्या है, interest credited by bank. Bank जब आपके सेविंग अकाउंट में या एफडी अकाउंट में पैसा जमा होता है तो बैंक हर तीन महीने में छः महीने में आपको इंटरेस्ट देती रहती है उसको, तो आपके अकाउंट में पैसा आते रहता है, यानी क्रेडिट होता है, जमा होता है, क्रेडिट यानी आपके अकाउंट में जमा हो रहा है। तो बैंक तो आपको हमेशा फ़ोन करके नहीं बोलेगी कि भाई आपके अकाउंट में पैसा हमने इंटरेस्ट डाल रहे डाल रहे, ऐसा नहीं बोलती बैंक। बैंक का काम वो अपना कर रही है, वो आपका काम है कि आप चेक करो। तो ये चीज़ें आपको पता नहीं चलती, आप जब बैंक जाओगे पासबुक देखोगे तो पता चलेगा कि हाँ भाई इतना इंटरेस्ट आ गया। तो ये रीज़न है कि भाई बैंक ने पास किया मगर हमें पता नहीं चला। फिर on behalf of customer amount directly collected by bank. कभी कभी क्या होता है कस्टमर अपने डायरेक्टली अकाउंट में जाके अपने अकाउंट में पैसा डिपॉजिट कर देते हैं, मगर आपको बताना भूल जाते हैं। अच्छी बात है, आपने कैश बुक में तभी एंट्री पास करते हो जब आपको पता चलता है, मगर बैंक में तो पैसा आ गया तो बैंक का काम क्या, बैंक पासबुक में लिख देती है भाई पासबुक में एंट्री हो गई मगर आपके बुक में एंट्री नहीं हो रही है, इस वजह से रिकंसिलेशन होता है। देखो ये रीज़न जानना ज़रूरी है आपको, ये रीज़न से ही आपके सम होंगे, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, रीज़न को स्किप ना करें।
फिर तीसरा रीजन है expense directly paid by bank. कभी कभी कोई एक्सपेंस होता है, जैसा हमारा टेलीफोन बिल या मोबाइल बिल या क्रेडिट कार्ड का बिल, हम क्या करते हैं बैंक को पहले ही ऑर्डर कर देते हैं कि भाई मेरा टेलीफोन बिल आएगा या मेरा लाइट बिल आएगा, आप डायरेक्टली पेड कर दो। तो बैंक को एक लेटर, नॉर्मली एक लेटर दे दो, तो बैंक क्या करती है आपका telephone bill, light bill, credit card bill या लोन का ईएमआई डायरेक्टली पेड करती है, आपके अकाउंट से पैसा निकाल के रिस्पेक्टिव पर्सन को दे देता बैंक। अब ये डिटेल भी आपको बैंक तो नहीं बताएगा कि भाई मैं पेमेंट कर रहा हूँ, क्योंकि आपने एक बार ऑर्डर दे दिया, खत्म हो गया। बैंक का काम है, बैंक कर रही है अपना, आपको पता नहीं चल रहा, आप जब बैंक जाओगे तभी पता चल रहा है। तो ये डिसएग्रीमेंट का रीजन एक है। चौथा है bank charges, interest on overdraft etcetera by bank of which customer is unaware. Bank charges लेती है, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी देती है, तो आप बैंक आपके नाम से कुछ चार्ज कट करती है। आपने ओवरड्राफ्ट लिया तो उस पर ब्याज लग रहा है, तो वो भी ब्याज बैंक कट कर रही है, आपके अकाउंट से निकाल रही है, पैसा विड्रॉ हो रहा है, मगर आपको पता नहीं चल रहा है क्योंकि बैंक का काम अपना कर रही है। आपको पता चलेगा जब आप बैंक में जाओगे तब। तो ये टाइम गैप होता है, इसकी वजह से रिकंसिलेशन बनाना पड़ता है। पांचवा रीजन है amount directly deposit in the bank by customer. यहाँ पे भी जैसा ये ऊपर वाला एंट्री बताई थी मैंने, सेकेंड वाली सेम एंट्री है कि डायरेक्टली कस्टमर बैंक में डाल देता पैसा, आपको बताता नहीं है। तो यहाँ पे भी टाइम गैप आ गया, आप जब बैंक जाओगे तभी पता चलेगा। छठी एंट्री है डिसऑनर ऑफ चेक और बिल ऑफ एक्सचेंज। कभी कभी क्या होता है, किसी पर्सन से हमें चेक मिलता है, हम अज्यूम कर लेते पैसा मिल गया, अच्छी बात है, मगर चेक आपने बैंक में डिपॉजिट भी कर दिया, वो भी अच्छी बात है। अब सामने वाली पार्टी के अकाउंट में इतना पैसा है ही नहीं, तो चेक क्या हो जाता है, बाउंस हो जाता है, चेक डिसऑनर हो जाता है। उसी तरह से बिल ऑफ एक्सचेंज उसी का फॉर्म है, इसका डिटेल आप बारहवीं में पढ़ोगे। तो बिल ऑफ एक्सचेंज को भी हम चेक एज्यूम कर रहे हैं फिलहाल। तो अगर ये बाउंस हो रहा है तो बैंक ने आपके अकाउंट में डिडक्शन दे दिया, मगर आपको तो पता नहीं चला ना कि भाई चेक बाउंस हुआ है। आप जब बैंक जाओगे तभी पता चलेगा। तो टाइम गैप के वजह से रिकंसिलेशन होता है, ये रीजन है टाइम गैप का। अब है दूसरा रीजन ड्यू टू एरर और omission made by bank और बिजनेसमैन। कभी कभी गलतियां हो जाती है बिजनेसमैन से या बैंक से। क्या गलती होती है? ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड ऑन रॉन्ग साइड। जैसा आपको पैसा मिला तो आपको रिसिप्ट साइड में लिखना चाहिए था, मगर आपने लिख दिया पेमेंट साइड, गलती होती है। उसी तरह से बैंक से भी होती है। डिपॉजिट करना था, विड्रॉ में कर दिया, तो गलतियां होती इंसान है, तो इस वजह से रिकंसिलेशन करना पड़ता है। Recording wrong amount of transaction, कभी कभी मिलता है पाँच हज़ार, हम लिख देते हैं पाँच सौ, एक जीरो कम, तो ये भी गलती है। Wrong balancing and totalling in ledger account, ledger account में टोटली अपन ने गलत कर दिया, टोटल आता है दस हज़ार, आपने लिख दिया ग्यारह हज़ार।
Double of recording of transaction, कभी कभी एंट्री आप दो बार लिख देते हो, 500 500 दो बार लिख दिए गलती से। फिर से बोला हूँ ये एंट्रियां इंपॉर्टेंट है, सब में सब काम आने वाली है, तो इसको याद रखना है आपको। फिर omission of recording of transaction, कभी कभी एंट्री है पूरी की पूरी एंट्री गायब कर देते, लिखना ही भूल जाते हैं, तो इस वजह से आपको रिकंसिलेशन बनाना पड़ता है। ये रीजन बच्चों याद रखें कि ये रीजन पूरा सब में आने वाला है, ठीक है। Specimen of bank reconciliation statement किस तरह बनाएंगे हम अपना सम, इस तरह से बनाएंगे। हेडिंग देंगे BRS bank reconciliation statement as on particular amount amount. इसमें डेबिट क्रेडिट कुछ भी नहीं है, इनर कॉलम और आउटर कॉलम है, ठीक है। क्वेश्चन स्टार्ट होगा बैंक बैलेंस पर कैश बुक या तो पासबुक, यहाँ पे दोनों में से कोई भी एक क्वेश्चन स्टार्ट हो सकता है, ठीक है बच्चों, उस पर ध्यान देना। तो इसलिए यहाँ पे मैंने दोनों नाम लिखा है, तो कभी कैश बुक से स्टार्ट होता है, कभी पासबुक से स्टार्ट होता है। वॉट एवर बैलेंस जो भी रहेगा वो आपका आउटर कॉलम में लिखना है। फिर हमारा दो मेन पार्ट है, ऐड और लेस। ऐड के अंदर कुछ एंट्री आएंगी, एक दो नहीं आएंगी, तीन चार पांच भी आ सकती है। उसी तरह से लेस में भी मैंने एग्जाम्पल लिखा है वन टू। तो बहुत सारी एंट्रियां ऐड में आती हैं, बहुत सारी एंट्रियां लेस में आती है। पूरा खेल यही है पूरे टॉपिक का कि आपको ऐड में क्या लिखना है और लेस में क्या लिखना है, ठीक है। फिलहाल स्पेसिमेन है, ऐड लेस बाद में बात करेंगे। तो ऐड का जो भी टोटल है उनको पूरा टोटल करके बाहर लिखना, फिर यहाँ पे ऐड का साइन डालना। अब जो मेन बैलेंस है उसमें इसको ऐड करके यहाँ पे टोटल कर देना, ठीक है। फिर लेस का हिस्सा स्टार्ट होगा, लेस की जितनी भी एंट्रियां होंगी सबको प्लस करके बाहर लिखना, फिर बाद में लेस साइन डालना। यहाँ पे कंफ्यूजन करते हैं बच्चों, लेस बोलते हैं यानी सब लेस करते, इनर कॉलम में तो सब प्लस होके बाहर आएंगे, बाहर आने के बाद फिर इनका साइन डालना, ये ध्यान देना पड़ेगा आपको। फिर जो टोटल ऊपर निकाला था उससे माइनस करेंगे, आपका आंसर आएगा बैंक बैलेंस पर पासबुक। अगर आपने क्वेश्चन, अगर आपका सॉल्यूशन में आपने कैश बुक से स्टार्ट किया है तो आपका आंसर पासबुक होगा, और अगर आपने सॉल्यूशन पासबुक से स्टार्ट किया है तो आपका आंसर यहाँ कैश बुक होगा। उल्टा नाम लिखना है, उसको याद रखना आपको। ओपनिंग बैलेंस या जो भी कैश बुक बैलेंस जो भी है और पासबुक या कैश बुक जो भी बैलेंस है, ये क्वेश्चन में ही दिया रहेगा आपको, तो आपको यहीं पे पता चलता है कि आपका आंसर राइट है कि रॉन्ग है। तो ये ऐड और लेस का खेल है पूरा ये बच्चों, क्या ऐड में आएगा क्या लेस में आएगा वो पूरा अभी जो थियरी बताए मैंने, रीज़न बताया, वो रीज़न जानना ज़रूरी है। फिर ऐड और लेस में हम एंट्रियां पास करेंगे। अब आपको मैं एग्जाम्पल बता दूं साइन का, वर्किंग नोट जो बनाएंगे ऐड और लेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको समझ ले, इसको अच्छी तरह से याद कर ले, इसको लिख ले, बाय हार्ट कर ले, ठीक है। ये वर्किंग नोट का हम इस्तेमाल करेंगे, ये पूरा नहीं लिखेंगे, आपका सम जिससे स्टार्ट होगा आप वो उसमें से कोई भी एक फॉलो करेंगे।
अभी जैसे यहाँ पे मैंने बोला था बैलेंस पर कैश बुक है, तो आप ये एक फॉर्मेट फॉलो करेंगे। अगर बैलेंस पर पासबुक है तो ये फॉर्मेट फॉलो करेंगे। फॉर्मेट का मतलब आपको ये साइन इस्तेमाल करना है। ये साइन लेस का है, ये ऐड का है, ये लेस का है, ये ऐड का है। तो सम अगर बैलेंस पर कैश बुक है तो आपका साइन होगा माइनस प्लस माइनस प्लस। ऊपर आपको रफ में कॉलम बनाने कैश बुक और पासबुक। कैश बुक में दो साइड होता है receipt payment debit credit. Passbook में दो साइड होता है विड्रॉवल और डिपॉजिट डेबिट एंड क्रेडिट। ऊपर का हेडिंग आप सेम बनाओगे हर सम में। साइन कौन सा इस्तेमाल करना है ये आपको यहां से पता चलेगा। तो इसको अच्छी तरह से याद करना है आपको बच्चों, और इसी के बेस पे पूरा सम होगा। तो थियरी पार्ट में यहाँ पे स्टॉप कर रहा हूं। ये साइन आपको याद करने हैं अच्छी तरह से, रीजन आपको समझ लेना है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम सम स्टार्ट करेंगे। सम दो टाइप के आते हैं, एक readymade cash book passbook format दिया रहता है और एक आपको पैराग्राफ फॉर्म में आता है। तो रेडीमेड फॉर्म में तो बेसिकली नहीं पूछते, फिर भी हम एक आध सम उस पर कर लेंगे। और जो मेन चीज़ है वो पैराग्राफ फॉर्म है। वो पैराग्राफ फॉर्म हो या, अ, रेडीमेड सम हो, दोनों में साइन बहुत ज़रूरी है, माइनस प्लस माइनस प्लस के साइन। तो सम याद रखें, अगर कैश बुक से शुरू हो रहा है तो माइनस प्लस माइनस प्लस, अगर सम आप पासबुक से शुरू कर रहे हो तो साइन याद रखना है plus minus plus minus. Overdraft होगा तो उस तरह से मैंने आपको पूरा साइन दे दिया है और इसी के बेस पे आपको सम करना है। तो होप सो यहाँ तो कोई डाउट ना हो। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में सोल्यूशन के साथ मिलेंगे। Thank you, thank you for watching the video. God bless you.